आज की रेसिपी है बटर कार्लिक मश्रूम्स की सबजी जो की बहुत रिलिशिस बनती है और बनाने में बिल्कुल एजी है आप जटपट से इसे रेडी कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को बनाना इसके लिए मैंने 250 ग्राम्स ये मश्रूम ली है इसे वाष करके उपर की इसकी स्किन ऐसे नाइफ के साथ हम रिमूव कर देंगे क्योंकि ये मैली होती है डस्ट होती है इसके उपर इसे अच्छी तरह से रिमूव कर देंगे और इसका नीची का पोश्ण है जो मश्रूम का वो भी हम ऐसे कट कर देंगे और इसे दो पोर्षिंज में हम सेंटर में से कट मार देंगे ऐसे सभी पीसेज को हम ऐसे ही कट लेंगे ये देखिए सभी मिश्रूम्स मैंने कट कर ली हैं अब नेक्स टेप के लिए हम पैन में ओयल लेंगे थोड़ा सा तकरीबन दो तीन टीस्पून और दो टेबल स्पून इसमें बटर डालेंगे यह बटर गार्लिक मश्रूम्स की रेसिपी है लेकिन थोड़ा सा ओयल इसलिए डाला है तांकि हमारा बटर है जो वह जलेना बटर मेल्ट हो चुगा अब इसमें बिल्कुल बारीक चॉप किया हुआ प्यास डाल देंगे यह तकरीबन मैंने दो प्यास लिए हैं मीडियम अकार के अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे प्यास को हमने ओवर कुख नहीं करना हलका सा पकाना है हमने प्यास को बस उसके बाद हम हमारी यह जो मश्रूम है वो एड़ कर देंगे यह 250 ग्राम्स मश्रूम है आप जितनी कॉंटिटी में बनाना चाहें प्यास और बाकी मटेरियल उसके अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं इसमें मैंने दो प्यास लिए है अच्छे से मिक्स कर देंगे और इससे गोर्डन होने तक हम ऐसे कुख करते रहेंगे मारी मश्रूम अच्छे से गोर्डन हो चुकी है यह देख सकते हैं अब हम इसमें एक चम्मच गार्लिक और उसके साथ ही वन टी स्पून सॉल्ट मैंने अड़ कर दिया है साथ ही हमने नमक डाल दिया है ताकि कुकिंग प्रसेस से जो फास्ट हो जाए किसी भी रेसेपी में अगर आप नमक पहले डाल देते हो तो फास्ट स्पीट से कुक हो जाती है अब इसमें हम ब्लैक पेपर डाल देंगे वन टी स्पून और हाफ टी स्पून है यह जो हम चि उपर से धनिया पत्ती डाल देंगे और लो फ्लेम पे एक मिनट के लिए कुक करेंगे ये लिजे हमारी सब्जी बिल्कुल रेडी है बहुत ही तेस्टी लग रही है चलिए इसे डिश आउट कर लेते हैं ये लिजे बटर गार्लिक मश्रूम की ये सब्जी बनके रेडी है आपको ये रेसिपी कैसी लगी बताना मत भूलिएगा और इस रेसिपी दोंट फगेट तो लाइक, कमेंट, शेर और सब्सक्राइब तो मैं यूट्यूब चैनल थैंक्स वर वाचिंग दिस वीडियो